तो हलो मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप भी TeraBox की यूजर हैं और आप TeraBox पी जब लोगिन कर रहे हो आपका TeraBox लोगिन नहीं हो रहा है इस प्रकार का इंटरफेश आ रहा है fail to login please try again later तो इस problem को ठीक करने के लिए सिर्फ आपको इस वीडियो को सुरू से अन तक देखना होगा बेना skip किये क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे tips और ट्रिक बताऊँगा जिससे आपकी ये problem 100% हो जाएगी तो उसके लिए आपको आजाना अपने phone की home screen पे and open करना है play store और यहाँ से सर्च करना है teravox application सर्च करते ही आपके सामने इस प्रदर का interface show होगा यहाँ पे चेक आउट करना कि आपका teravox application update मांग रहा है या नहीं in case update मांग रहा है तो इसको प्यार से वहबबस से update कर लेना and then पूरा बैग करके आपको home screen प्याना है and open करना है अपने phone की setting को and यहाँ से scroll करके आपको find out कर लेना है apps का section यह रहा हमरा apps का section इस पे जैसे आप click करोगे आपके सामने कुछ इस बगार का interface show होगा तो यहाँ से आपको app management में जाना है then आपके सामने आपके phone में इतने भी apps होंगे वो सारे so हो जाएंगे यहाँ से scroll करके या search करके आप find out कर लेना terabox application तो मैं यहाँ से scroll करके नीचे की तरफ आओगा तो यह देख सकते हैं आपके मिल चुका है terabox application और जैसे यह आप terabox पे click करोगे आपके सामने कुछी सुरगार का interface show होगा और यहाँ पे आपको सबसे पहरे इस tip जो है force stop करना है उपर आपको option मिल जाएगा force stop का इस पे click करना and then इसको force stop कर देना and then नीचे आपको option मिल जाएगा यहाँ पे data uses का तो इसी पे आपको click कर देना है and then यहाँ से आपको last में तीन option मिल जाएगे disable mobile data, disable wifi, background data इन तीनों को एक बार on off कर लेना and then one step back आना and then आपको आना storage uses में and इस पे आने के बाद आपको click करना है और यहाँ से आपको clear data clear access इन तीनों को आपको clear कर देना है and यहाँ से इतना करने के बाद आपका यह setting complete हो जाएगा आपको पूरा back करके home screen पे आ जाना है and then आप आपको क्या करना है यहाँ से आ जाना है आपको अपने tear box application में and open करते ही आपके सामने कुछी इस परकार का interface चो होगा इसके terms and conditions को आप read कर लेना and उसके बाद आपके सामने इस परकार का interface होगा यहाँ से continue with google पे क्लिक कर देना and आपके सामने आपके email आ जाएंगे आपके कोई सा भी एक google account से लिट कर लेना and then उसके बाद boom आपका tear box यहाँ पे login हो चुका है आपकी problem यहाँ पे solve हो चुकी है so अगर अब भी आपको कोई दिक्कत आ रहे है tear box में login करने में तो आप हमें comment करके बता सकते हैं उसका solution मैं आपको दे दूँगा and वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe कर देना और वेल आइकन दबा के guys इस वीडियो को दोस्तों के पास जरूर सेखर कर देना मिलता है किसी नेस वीडियो में तब तक क्लिए बाइ धन्नमाज थैंक्स वाचिंग में